ओटीटी platform नेटफ्लिक्स का famous show fabulous lives of Bollywood wife शुरू हो गया है। पहले दो सीजन हिट होने के बाद मेकर्स इसका तीसरा सीजन लेकर आए हैं, जिसमें bollywood stars की वाइफ्स अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ी बातें शो में शेयर करती हैं। अब हाल ही में हम साथ साथ है, कुछ कुछ होता है समेत कई फिल्मों में काम कर चुकी bollywood Actress neelam kothari ने इस शो में पहली बार अपने एक्स हस्बैंड ऋषि सेठिया से तलाक की वजह बताई। शो के एक एपिसोड में नीलम ने निर्देशक निर्माता एकता कपूर से बात करते हुए बताया कि जब उनकी बेटी को इंटरनेट के जरिए उनकी पहली शादी और तलाक के बारे में पता चला था तो उनका रिएक्शन कैसा था, साथ ही उनकी बेटी ने क्या सवाल किए थे। अपने तलाक के बारे में बात करते हुए नीलम ने कहा कि मैं काम से घर आई थी और अहाना अपने दोस्तों के साथ थी। आमतौर पर वो हमेशा इधर-उधर उछलते, कूदते, चीखते, चिल्लाती रहती है, लेकिन इस बार वहाँ एकदम सन्नाटा था। फिर अहाना मेरे पास आई और बोली, मम्मा आपने मुझे नहीं बताया कि आप तलाकशुदा हैं। ये सुनने के बाद तो मैं एकदम हैरान रह गई। मेरे पास कोई शब्द नहीं थे। मैंने अहाना से कहा कि सबसे पहले आपको इसके बारे में कैसे पता चला। उसने कहा कि आप एक सेलिब्रिटी हैं, इसलिए मैं और मेरे दोस्त आपके बारे में गूगल कर रहे थे। पहली बात ये सामने आई कि आप तलाकशुदा हैं, आप शादीशुदा थीं। इसके आगे एक्ट्रेस ने कहा कि वो नहीं चाहती थी कि उनकी बेटी को उनकी पहली शादी के बारे में इस तरह से पता चले। इसके बाद शो में एक्ट्रेस ने बताया कि उन्हें तलाक लेने के लिए किस बात ने मजबूर किया था। नीलम ने शेयर किया कि ऋषि सेठिया से शादी करने के बाद वो विदेश चली गई। उन्होंने बताया कि मुझे इंडियन कपड़े पहनने, नॉनवेज छोड़ने और शराब छोड़ने के लिए कहा गया। यहाँ तक कि मुझे अपना नाम बदलने के लिए भी कहा गया और मैंने वो भी किया। बहुत से लोग ऐसा करते हैं। हालांकि अपनी पहचान बदलना ये कुछ ऐसा है जिससे मैं सहमत नहीं थी। मैं एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच गई जहां मैंने खुद से सवाल किया कि मैं ये कैसे होने दे रही हूं। कई बार ऐसा हुआ जब मैं सुपरमार्केट में होती या लंच पर जाती तो कोई मेरे पास आता और पूछता क्या आप एक्ट्रेस नीलम हैं, और मुझे कहना पड़ता नहीं, मैं नीलम नहीं हूँ। नीलम ने कहा कि उस शादी में मेरा दम घुटने लगा था और फाइनली मैंने डिसीजन ले लिया कि मैं अब उस शादी से बाहर निकल के रहूंगी।